नमस्कार आप देखरें विडार 24 निउस मैं हूँ आपके साथ जैग ग्यानवापी कार्बन डेटिंग के मामले में वारा नसी के जीला अदालत शुकरवार को फैसला सुनाएगी कोर्ट ने इससे पहले दोनों पक्षों को सुनने के बाद 11 अक्तूबर को फैसला सुरक्षित रख लिया था दरसल हिंदो पक्ष जीचे शिवलिंग के लिए कार्बन डेटिंग कराई जाए ताकि उसकी उमरत का पता चले और फिर दूद का दूद और पानी का पानी हो जाए कार्बन डेटिंग की मांग चार महिलाओं ने की है वारा नसी की जीला जज डॉक्टर अजय कृष्ट ने विश्वेश की आदालत में इस मामले में सुनवाई कर गई है दुसरी बड़ी खबर भारत में 5G मोवाल इंटरनेट सेवा की शुरूआत हो चुकी है केंद्रे वित मंत्रे निर्मला सीतरमन ने बताया कि देश की 5G तकरिक स्वादेशी है हाला कि दक्षिन कोडिया जैसे देशों में कुछ एहम भाग आयत किये गए है उन्होंने कहा कि भारत अन देशों के साथ भी 5G टेकनोलोजी साथ कराने के लिए तयार है जॉन्स होफिन्स स्कूल आफ एडवांस इंटरनेशनल स्टेडिज में गुरुवार को स्टुडेंस के साथ बाचीत के दोरार उन्होंने ये बात कही तिस्वी बरी खबर बिहार में OBC आरक्षन की वज़या से नगर निकाय चुनाओ तलने के बाद सियासी घमसान शुरू हो गिया है नितेश कुमार की पार्टी जहां इसका टिक्रा BJP पर खोड़ कर धनना दे रही है वही अब BJP ने महागरबंदन सरकार पर अती पिछरों के आरक्षन को लेकर साज़िश करने का आरोप लगाया है इसके लिए 17 अक्तूबर को BJP प्रदेश फ़र्मे धनना प्रदेशन करेगी BJP प्रदेश अधियक संजय जैसवाल ने गुरुवार को पटना में प्रेस कोंफरेंस कर नितीश सरकार पर निशाना साधा चौती बड़ी खबर दिल्ली के लोगों के लिए अब प्रदूशन भड़ी दिनों की शुरुआत होने जा रही है अनुमार है कि हवा की दिशा बदलने और रफ्तार कब होने के चलते अगले दो दिनों में दिल्ली का वायू गुरुवत्ता खराब श्रेनी में पहुँच सकती है हाला कि गुरुवार को दिल्ली की वायू गुरुवत्ता मध्यम श्रेनी में रही मौनसूर के चलते दिल्ली के लोगों को जुडाई अगस्ट और सेक्टमबर के अप्रिक्षा प्रित साफ सुतरी हवा के सास लेने का मौखा मिला पांचमी बरीखवर हिमाचल प्रदेश के उन्ना के लोगों ने प्रधानमति नरेंदर मोधी को जोरदार स्वागत किया पीयम मोधी के स्वागत में जंकर नारे लगाने वालियो को एक वीडियो सामने आया है पीयम मोधी पैदल चल रहे हैं और लोग नारे लगा रहे हैं लोग मोधी मोधी के साथी देखो देखो कौन आया शेर आया शेर आया का नारा भी लगा रहे हैं छट्टे बड़ी खबर इस बीद चुनों से पहले ही कॉंगरेस को बड़ा जटका लगा है। एक हिस्ते ने महसित के नुकसान पहुचाया। इस मामले में पुलिस एक दर्जन लोगों पर F.I.R. दर्श की है। इस से एक है NMCH पहुचे इस दोरान उन्होंने मरीजों और उनके मरीजों से बाचीत की और उनका हाल चाल जाना। तिजस्फी यादव ने इस दोरान पूरे अस्पताल का रियक्शन भी किया। वही जॉक्टर से डेंगों को लेकर सारी जनकारी ली। इसके अलावा तिजस्फी यादव ने NMCH की स्वास कर्मियों को जमकर क्लास भी लगाए। दसमें बड़ी खबर भारत जोरो यातरा पर निकले राहूल गांधी ने किसानों के दिखकतों को लेकर सरकार पर निशाना साधा है। झाल।